saran jila के दरियापुर प्रखंड के सूतिहार पंचायत का स्वास्थ्य उपकेंद्र गांव वालों का इलाज करने की जगह खुद ही बहुत बीमार पड़ा हुआ है और अपने इलाज के लिए डॉक्टरों और अधिकारियों की बाट जोह रहा है। इस उपकेंद्र में मात्र एक anm की बहाली है, लेकिन anm महोदया सरकार से तनख्वाह तो पूरी लेती है, पर गलती से भी उपकेंद्र जाने की जहमत नहीं उठाती है और यहाँ हमेशा ताला बंद रहता है। इसके परिसर में भी आए दिन शराबबंदी के दौर में भी असामाजिक तत्वों ने यहाँ शराब पीने का अड्डा बना रखा है।
कोई भी स्टाफ का कोई यहाँ पे माने स्टाफ नहीं आते हैं। आ बाहर के लोग आ रहे हैं अपना जो भी यहाँ माने पिकनिक मना रहे हैं, दारू पी रहे हैं, पी के आ रहे हैं, जा रहे हैं, यही सब यहाँ है।
यहाँ आवेनी एक पाँच मिनट ना खुलेला ओकरा बाद चल जानी यहाँ कागज उगज रख के।
उस फिर देखेंगे जब आप लोग इस हम हमारे नॉलेज में लाए तो उसको अब देखेंगे उसको सुधार करेंगे क्यों नहीं जाती है। पर एक्शन लेंगे हम लोग रेगुलर खोले और पब्लिक को सेवा दे जो प्राथमिक उपचार करे जो भी सरकार की योजनाएँ हैं उसको लागू करे वो।
इस स्वास्थ्य उपकेंद्र के भवन निर्माण का शिलान्यास स्वयं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा साल 2006 में किया गया था। भवन बन भी गया, लेकिन उसकी सही देखभाल नहीं हो सकने के कारण जगह-जगह इसमें दीमक लग गई है और भवन को जर्जर बना रही है। इसमें दो बेड भी लगा हुआ है और शौचालय भी बना हुआ है, लेकिन इसे देखकर आप साफ तौर पर समझ सकते हैं कि इनका कभी इस्तेमाल नहीं होता है। इस स्वास्थ्य उपकेंद्र में सूतिहार ही नहीं, आसपास के कई पंचायत के लोगों को प्राथमिक इलाज की सुविधा मिल सकती है, लेकिन doctor नहीं रहने के कारण सभी लोग तेरह किलोमीटर दूर दरियापुर phc जाने को मजबूर है। इस संबंध में सूतिहार पंचायत के वर्तमान मुखिया उपेंद्र राय ने बताया कि वे मुखिया पद की शपथ लेने के बाद से ही यहां doctor की बहाली के लिए प्रयासरत है, लेकिन अभी तक कुछ भी हासिल नहीं हो पाया है।
जब 2016 का चुनाव हम लोग जब जीत कर रहे थे, इसकी बड़ी समस्या थी। गांव के लोगों ने इस चीज़ को रखे थे मेरे समक्ष कि मुखिया जी किसी तरह इसको पहल की जाए कि ताकि मेरे हम लोग का phc चालू हो जाए पुनः। इससे पहले विगत जो दिलीप बाबू doctor साहब थे तो यहाँ नियुक्ति किए थे और यहाँ इलाज बढ़िया ढंग से होता था। उस समय जर्जर स्थिति में रूम था। बाद में तत् वर्तमान मुख्यमंत्री के द्वारा इनके जो रूम का निर्माण हुआ निर्माण हुआ, निर्माण तो हो गया, वही doctor की नियुक्ति नहीं है। नेम ना या asha टाइम टेबल से नहीं आती है, जो कि यहाँ से मेरा phc दरियापुर तेरह किलोमीटर दूर है। वह मेरे यहाँ अगर जो doctor साहब का नियुक्ति हो जाती और anm और asha लोग बैठते तो यहाँ डिलीवरी से लेकर छोटा छोटा जो होता इसी जगह मेरे पंचायत स्तर पर ही समाधान हो जाता।
गौरतलब है कि aayushmaan bharat योजना 2018 के तहत देश के सभी स्वास्थ्य उपकेंद्रों को वेलनेस सेंटर की तर्ज पर विकसित किया जाना है और यहाँ पर दो anm के साथ एक आयुष doctor की भी नियुक्ति की जानी है। उपकेंद्र के रख रखाव के लिए दस हजार रुपये वर्तमान में खर्च भी किए जाते हैं। अभी कुछ समय पहले ही बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी बिहार के सभी 9,726 उपकेंद्रों पर जल्दी ही डॉक्टरों की बहाली करने की बात कही थी, लेकिन सामने जो हकीकत दिख रही है उसे देखकर तो यही कह सकते हैं, वायदे तो सिर्फ वायदे हैं, इनका क्या एतबार। धर्मेंद्र कुमार के साथ मनीष कुमार, AAPKI AAWAZ न्यूज़, सारण।